नमस्कार दोस्तों, आप सभी के लिए बहुत ही अच्छी अपडेट निकल कर आ रही है। असम राइफल्स में जो है दसवीं बारहवीं पास के लिए रैली भर्ती का जो है शॉर्ट नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है और बता दिया गया है कि कब से आपकी रैली जो है स्टार्ट हो रही है। अब देखिए, रैली का तो डेट आ चुका है, किस किस ट्रेड पे किस किस पोस्ट पे भर्ती आ रही है ये भी आ चुका है। अब आपकी बारी है अभी से तैयारी स्टार्ट कर देना, क्योंकि उसमें सबसे पहले आपका फिजिकल होता है, रैली होती है, तो आपको अभी से जो है फिजिकल की तैयारी स्टार्ट कर देनी चाहिए। चलिए मैं आपको ले चलता हूं उस शॉर्ट नोटिफिकेशन की तरफ और बताता हूं कि कब से आपकी रैली होने वाली है, किस किस ट्रेड पे जो है आपकी रैली होने वाली है, कितना उम्र सीमा रखा जाता है, सैलरी क्या रहेगा, पूरी इंफॉर्मेशन जो हम आपको यहाँ पे बताने वाले हैं। चौदह पदों पे बम्पर जो है भर्ती यहाँ पे होने वाली है असम राइफल्स के द्वारा। तो चलिए जान लेते हैं पूरी अपडेट को। दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छा लग रहा है तो प्लीज लाइक करिए और अपने दोस्तों को भी जरूर शेयर करिए। चैनल पहली बार चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब करिए, ऑल बेल नोटिफिकेशन को भी जरूर दबा लीजिए।
तो फ्रेंड्स देख सकते हैं ये जो है शॉर्ट नोटिफिकेशन जो है असम राइफल्स के द्वारा निकाल दिया गया। इसमें आपको देखेंगे बताया गया कि office of the director general Assam Rifles Shillong, ये आपका पिन कोड लिखा हुआ है। और रिक्रूटमेंट रैली 2024 इसमें बताया गया टेक्निकल एंड Tradesman के पद आपके रहने वाले हैं। अब इसमें अलग अलग वेरियस पोस्ट आपके रहने वाले हैं, जिसमें आप देखेंगे तो ग्रुप बी और ग्रुप सी दोनों प्रकार के पोस्ट यहाँ पर रहने वाले हैं। और यहाँ बताया गया कि आपका जो टेंटेटिव रैली का डेट हो, स्टार्टिंग हो रहा है वो आपका एक अक्टूबर 2024 से हो रहा है। यानी एक अक्टूबर 2024 अगर रैली स्टार्टिंग यहाँ पे बताया जा रहा है तो हो सकता है कि आपको जो है ना फॉर्म भराया जाएगा सितंबर मंथ में। मेरे हिसाब से 20 से 25 दिन आपको समय मिलता है फॉर्म भरने का, 20 से 25 दिन में आपको फॉर्म भरना होता है। तो 1 अक्टूबर 2024 से पहले आपको फॉर्म भरे जाएंगे। तो मेरे हिसाब से अगस्त में ही या हो सकता है कि सितंबर में ही आपका जो है फॉर्म स्टार्ट कर दिए जाएंगे। और यहाँ बताया गया कि मेल और फीमेल दोनों कैंडिडेट्स यहाँ पे एलिजिबल रहेंगे। अलग अलग ट्रेड वाइज वैकेंसी आपको निकाली गई है। अब यहाँ पे देखेंगे तो 1425 पदों पे भर्ती है। सबसे ज़्यादा पद है फ्रेंड्स वो आपका देख सकते हैं यहाँ पे सफाई कर्मचारी की है 610। अब सफाई कर्मचारी में सिर्फ दसवीं आप पास होते हैं तो फॉर्म को अप्लाई करते हैं। इसकी वजह से आप देखेंगे तो रिलीजियस टीचर की वैकेंसी है, ब्रिज एंड रोड के लिए वैकेंसी है, इसकी वजह से ऑपरेटर रेडियो एंड लाइन की वैकेंसी है, इसमें पाँच सौ उनतीस वैकेंसी है। ट्वेल्थ पास वैकेंसी होती है फ्रेंड्स आपका ऑपरेटर रेडियो एंड लाइन की। इसके अलावा देखेंगे और मेयर की वैकेंसी है, रेडियो मैकेनिक की वैकेंसी है, लेबोरेटरी असिस्टेंट की वैकेंसी है, नर्सिंग असिस्टेंट की दस पोस्ट हैं, वेटनरी फील्ड असिस्टेंट के दस पोस्ट हैं, आया पारामेडिकल पंद्रह पोस्ट है और वाशरमैन के सौ पोस्ट हैं। वाशरमैन में भी आपको सिर्फ दसवीं पास बोला जाता है। तो जो जो मुझे पता है फ्रेंड्स वो मैं आपको यहाँ पे जो है क्वालिफिकेशन बताते चल रहा हूँ ताकि आप लोग समझ सकें। और नर्सिंग असिस्टेंट में आपको जो है बीएससी नर्सिंग बोला जाता है, जो फीमेल कैंडिडेट्स फॉर्म अप्लाई कर कर सकती हैं। इसके अलावा लेबोरेटरी असिस्टेंट की वैकेंसी तो लैब टेक्नीशियन जैसे पोस्ट आपने क्वालिफिकेशन कर रखे हो या बायोलॉजी से आपने ट्वेल्थ कर रखे हो तो फॉर्म भरेंगे। इसके अलावा रेडियो मैकेनिक की वैकेंसी है तो अगर आपने इस ट्रेड से आईटीआई कर रखा हो या डिप्लोमा कर रखा हो तो फॉर्म भर सकते हैं।
आया पारामेडिकल जैसे पोस्ट है तो इसमें भी आपको पारामेडिकल जैसे क्वालिफिकेशन आपसे मांगे जाएंगे। तो ये आपके जो सॉर्ट नोटिफिकेशन निकाल दिए गए हैं। अब यहाँ बताया गया है कि in case of any query आप इस नंबर पे बात कर सकते हैं। और यहाँ बताया गया कि the aspirants are hereby advised to regularly visit Assam Rifles official website. बताया जा रहा है कि ऑनलाइन सबमिशन और इसका जो डिटेल नोटिफिकेशन के लिए आप जो है इनके ऑफिशियल वेबसाइट पर लगातार विजिट करते रहेंगे। Vacancies are tentative and subject to variation. Vacancies जो टेंटेटिव है इसमें वेरिएशन भी हो सकता है, मतलब इंक्रीज डिक्रीज हो सकता है नंबर ऑफ पोस्ट में। The Assam Rifles has the right to make any changes. Assam Rifles का ये राइट है कि वैकेंसी को विदाउट एनी रीजन कैंसिल भी कर सकता है और उसमें कोई भी बदलाव भी कर सकता है। और यहाँ बताया गया कि in case of any query, कोई भी क्वारी होता है तो आप इनके हेल्पलाइन नंबर पर भी बात कर सकती हैं। तो फ्रेंड्स ये अपडेट जो है आपकी निकाली गई है असम राइफल्स के द्वारा। तो देखिए अब होता क्या ना, इसमें सबसे पहले आपकी रैली होती है। आप यहाँ पे पढ़ पा रहे होंगे रैली लिखा गया है। क्या लिखा गया है? रैली। जिस प्रकार से आर्मी में सबसे पहले रैली हुआ करता था उसी प्रकार से यहाँ पे भी आपको सबसे पहले रैली अब होगा। मतलब इसमें शुरू से ही असम राइफल्स में रैली के माध्यम से ही भर्ती निकाली जाती है, फिर आपका रिटन टेस्ट होता है, बाकी डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन ये सब चलता है, मेडिकल वगैरह। तो यही भर्ती है फ्रेंड्स। आप लोग रैली के अगर पर्सपेक्टिव से देख रहे हैं तो आप जो रैली के है तैयारी स्टार्ट कर दीजिए अपना। अगर हम बात करें इसमें फिजिकल रिक्वायरमेंट क्या मांगी जाती है तो देखिए यहाँ पे जो दौड़ होता है वो आपको यहाँ पे बताया गया है, देख सकते हैं। ये मैं पुरानी वैकेंसी के तहत मैं बता रहा हूँ नोटिफिकेशन, बिल्कुल ऑफिशियल नोटिफिकेशन है। 2023 में जो वैकेंसी निकाली गई थी ना Tradesman के लिए, उसका ये नोटिफिकेशन है। तो यहाँ बात करें अगर रनिंग की तो यहाँ बताया गया है कि मेल कैंडिडेट्स को जो है ना 5 किलोमीटर की रनिंग करनी होती है 24 मिनट में। तो जो एसएससी जीडी वाला होता है ना रनिंग, वही वाला रनिंग यहाँ पे भी आपको लिया जाता है। वही फीमेल की अगर रनिंग की बात करें तो 1600 मीटर की रनिंग करनी होती है साढ़े आठ मिनट में। और लद्दाख रीजन से अगर कोई मेल कैंडिडेट्स है तो उनको जो है 1600 किलोमीटर की रनिंग करनी होती है 7 मिनट में। और फीमेल कोई कैंडिडेट से लद्दाख से तो उनको 800 मीटर की रनिंग करनी होती है 5 मिनट में। तो ये आपका जो है फिजिकल रिक्वायरमेंट मांगा जाता है। अगर हम हाइट की बात करें तो इसमें हाइट की देखिए बताया गया, आप देखें वारंट ऑफिसर में अलग हाइट है, हम Tradesman वाली आपको बताते हैं ताकि आपको जो है समझ में आ सके। ये देखिए आपका जो है अलग अलग ट्रेड वाइज जो है हाइट रखी जाती है। तो 170 सेंटीमीटर तो लगभग लगभग सबके लिए रखा जाता है। यहाँ देखिए आपका जो है ना ये वैकेंसी निकाली गई थी आपका देख सकते हैं हवलदार के लिए, जिसमें आपको अलग अलग ट्रेड वाइज वैकेंसी थी, आप देख सकते हैं ना 2023 में निकाली गई थी। और यहाँ पे बताया गया कि 170 सेंटीमीटर आपकी मिनिमम हाइट रखी गई है, 80 से 85 सेंटीमीटर आपका जो यहाँ पे चेस्ट होना चाहिए। और इस कैंडिडेट्स अगर इस प्रकार के कैंडिडेट्स इस जगह से बिलोंग करता है तो उनको एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर हाइट रहती है। और एस टी कैंडिडेट्स को जो है ना यहाँ पे एक सौ बासठ पॉइंट फाइव सेंटीमीटर की हाइट यहाँ पे रखी जाती है। तो ये आपका अलग अलग ट्रेड वाइज जो है हाइट रखी जाती है। अब जब फुल नोटिफिकेशन इसका अलग से आएगा ना तो उसमें आपको प्रॉपर लिखा रहेगा कि किस ट्रेड के लिए क्या हाइट जो है रहता है और किसको कितना छूट यहाँ पे मिलता है। तो ये सब आपकी जो है हाइट के बारे में बात हो गया। अब यहाँ पे देखिए अलग अलग जो है दिया गया है। तो आशा करता हूँ फ्रेंड्स आपको जो है इस भर्ती के बारे में समझ में आया होगा। आपके मन में अगर कोई भी डाउट्स है, comment है, आप comment बॉक्स में पूछिएगा। जैसे फ्रेंड्स इसका फुल नोटिफिकेशन आएगा हम अलग से एक वीडियो बना देंगे और फॉर्म भरने का जैसे लिंक आएगा मैं आपको अलग से वीडियो बना के बता दूंगा। मिलता है किसी नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, आपका दिन शुभ हो।